नमस्कार, क्विक न्यूज़ कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है मनीष श्रीवास्तव और हम बात करेंगे digital rupee और UPI के बीच अंतर के बारे में। हाल ही में भारतीय Reserve Bank के governor Shaktikanta Das ने digital rupee और Unified Payments Interface मतलब UPI के बीच के अंतर को स्पष्ट किया है। आपको बता दें, RBI ने 1 दिसंबर को retail central bank digital currency के लिए एक पायलट योजना शुरू की है। केंद्रीय bank ने दो चरण की योजना के पहले चरण के लिए आठ बैंकों की पहचान की है, जहां digital rupee का उपयोग किया जाएगा। चलिए digital rupee और UPI के बीच अंतर समझते हैं। UPI पेमेंट के लिए थर्ड पार्टी ऐप की जरूरत होती है, लेकिन digital rupee के लेन देन में थर्ड पार्टी ऐप की जरूरत नहीं होगी। इसका फायदा ये होगा, अगर गलती से किसी गलत अकाउंट में पैसे भेज दिए गए हैं तो आसानी से वापस मिल सकेंगे। मौजूदा वक्त में गलत अकाउंट में पैसे ट्रांसफर होने या फिर कट जाने पर थर्ड पार्टी जैसे फोन पे, गूगल पे की जिम्मेदारी नहीं होती है। digital rupee में लेन देन ऑफलाइन मोड में भी किया जा सकेगा। इसमें एसएमएस और क्यूआर कोड की सहायता से लेन देन संभव होगा। किसी भी UPI लेन देन में bank की मध्यस्थता होती है। digital rupee के केस में bank की मध्यस्थता के बिना एक व्यक्ति लेन देन कर सकता है। इसके लिए वॉलेट सुविधा उपलब्ध करवाई जाएगी। UPI से पेमेंट करने के एक निश्चित लिमिट होती है, जबकि digital rupee से अनलिमिटेड लेन देन का लाभ मिलेगा। governor Shaktikanta Das ने बताया कि एनोनिमिटी डिजिटल मुद्रा की एक प्रमुख विशेषता है, क्योंकि मुद्रा एक वॉलेट से सीधे दूसरे वॉलेट में जाएगी और इसलिए इसका कोई डिजिटल प्रूफ प्रिंट नहीं होगा। इसका मतलब है कोई तीसरा पक्ष ये पता नहीं लगा सकता कि पैसा किसे हस्तांतरित किया गया है, क्योंकि ये जानकारी bank के पास उपलब्ध ही नहीं होगी। जबकि UPI में लेन देन गतिविधियां दो bank खातों के बीच होती है।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.